नमस्कार फ्रेंट्स आज मैं बनाने जा रहे हैं गाजर के हलुई के शॉट्स और यह बहुत इजी है जल्लेली हम इसमें जो गाजर का हलुई बनाते हैं तो गाजर का निसमें बनाते हैं जिनको चीलके घ्रैट करने के बाद हमने इस गाजर को कढ़ाई में रखा है और हलके से सौते किया ताक इस पानी निकल जाए थोड़ा सा पानी निकलने के बाद हम इसमें हाफ-ाफ लीटर दूद एड़ करते रहेंगे दो किलो गाजर में लगबख तेर से दो लीटर ही हमको मिल्क चाहिए उसके अरावा जो हमने यहां पर लिये हैं वो हमारे ड्राइ मिक्स ड्राइ फ्रूट्स है और हमारी लगबख वन बाउल हमने इसमें जो है वो शुगर ली है तो आईए अभी हम इसको बनाना स्टार्ट कर देते हैं सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में हैरी बॉटम पैन आप ले लीजिएगा उसमें अपनी गाजर डालिए और उनको अच्छे से इसमें सौते करिएगा सो देट इनका पानी सारण निकल जाए जब इसका गाजर का पानी निकल जाएगा तब हम इसके अंदर ये दूर हाफ लीटर हमने अभी डाला है और इसको धीनी आज पे अच्छे से पकाएगे इस तरह से ये लगबग थोड़ा लंबा प्रोसीजर रहेगा लेकिन बहुत टेस्टी लगेगा आप इसमें जैसे कई मैं इसके अंदर मावा जो होता है तो चलिए अभी हम इसको दीर दीरे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं देखें अभी हमारा इसमें दो किलो गाजर थी और इसमें मेरा केमल एक लीटर नी दूद लगा है इसमें हमारा इससे जादा दूद की इसमें जरुवत नहीं पड़ी क्यूंकि हमने इसका जो पानी था गाजर का वो अल्रेडी हम पहले ही इसको सुखा चुके थे तो इसमें बहुत जादा मिल्क की जरुवत नहीं पड़ी थी और इसमें भी खोया भी डाल रही हूं तो एक लीटर दूद में अराम से यह हो जाता है अभी देखें यह हलका सा हमारा यह पूरा दूद इसके अं अगर आप इसमें कंडेंस्ट मिल्क में दा रहे हैं तो हाफ पॉर्ण की शुगर इसमें डालगेगा अभी जब हम इसमें शुगर डाल देंगे तो शुगर भी अपना होडर रिड्यूस करेगी उस टाइम पे हम इसमें इसको थोड़े जिर और पकाएंगे और इसके बाद शुगर अपना पानी पूरा इसका गाजर सोख कर लेगी अपने अंदर उस टाइम पे हम इसमें लास्ट में खोया और जो देसी घी है वो मिलाएगे तो फिलान अभी इसमें हमने शुगर डाला है और देखिए शुगर ने अपना पानी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है त इस टाइम पे हम इसमें लगवार डेख टेबल स्पून हम इसमें एक देसी घी डालेंगे और इसमें हम देख से दो टेबल स्पून हम इसके अंदर खोया डाल वेंगे और इसको अभी हम खूब अच्छे से फ्राइड करेंगे यह याद रखिएगा हलुआ जभी भी इसके पीछे केवल एक ही रिजन है कि हमने मोस्टी लोग क्या करते हैं जैसे अभी अपने इसमें घी और खोया डाला इसको वो लोग अच्छे से मिक्स किया और बस गैस बंद कर दी यही प्रोसीजर जो है वो आपका गैस जो गाजर का हलुआ है आपको हलवाई के हलुए स हलवाई जैसा अगर आपको गाजर का हलुआ बनाना है तो आपने जब घी डाला और खोया डाला उस टाइम पे आपको खूब अच्छे से भूनना है मेन आप अगर जब यह भून लेंगे आपका गाजर का हलुआ कोई वो नहीं है कि आपका मार्केट जैसा ना बंद तो हम जब तक हम इसको बूनना है मेन अलग इसमें हमारा यह होता है कि जो हमारा गाजर का हलुआ बजार जैसा नहीं बनता है तो आप इसको खूब अच्छे से भूनिएगा और जब बिल्कुल साइड में से घी छोड़ दे उसके बाद हम इसमें ड्राइफूट्स डालेंगे औ बस हमारा हलुआ बनकर तयार हो जाएगा तो आप इसको जरूर ट्राइ कीजेगा और जब यह बन जाता है तो मैं आपको इसका एक शौट बनाना भी सिखाऊंगी जन्रली जो हलुआ है वो हम ऐसी सर्फ कर देते हैं लेकिन अगर आप इसको शौट बनाकर सर्फ करेंगे त अब हम मैं आपको इसका शौट बनाना सिखाती हूँ यह शौट वाले हमने ग्लास लिये है उसमें एक लेयर आप ऐसे गाजल के हलुए की लगाईएगा सेकेंड लेयर हम इसकी जो आप रबडी आती है उसकी लगाएंगे आप इसमें विपिंग क्रीम भी डाल सकते हैं ले अगर आप चाहें तो एक दो स्लाइस उसके भी डाल सकते हैं आफ्टर फिर हम इसमें गाजर के हलुए की एक लेयर लगाईएगा उसको हलके हाथ से ऐसे टैप करते हुए प्रेस कीजिए यह देखने में बहुत टेस्टी लगेगा और अच्छा लगेगा प्लस खाने में तो टेस्टी होगा ही और थोड़ा एक अपना डिफ्रेंट वे हो जाएगा गाजर के हलुए को सर्व करने का नेक्स्ट हमने फिर इस पे एक लेयर यह अपनी रबडी की डाल दी और फिर हम एक लेयर और इस पे गाजर के हलुए की लगा भी सकते हैं अगर आप नहीं चाहरे तो इस ओके चलेगा ऐसा नहीं है तो देखिए हमारी पूरी लेयर अलाग अलाग सब दिख रही है अच्छे से बस अब यह तैयार है आप चाहे तो इसके उपस इसके उपर थोड़ा सा यह रखे और अब यह हमारा सर्फ करने के लिए शौर्ट तैयार हो गया तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है और एक डिफरेंट वे हो गया और आप इसको और छोटे छोटे शौर्ट ग्लास जो आते हैं अगर आपको ऐसे पार्टी सर्फ कर रहे हैं तो आप उसमें भी इसको सर्फ कर सकते हैं तो जरूर इसको ट्राइ कीजेगा अगर आपको मिलती है थैंक्यू है वेरा इस्टे